सोशल मीडिया पर फ्लाइंग बिस्ट के नाम से मशूर पाइलट और यूट्यूबर गोरव तनेजा की इस तस्वीर पर बवाल हो गया है गोरव तनेजा बुरी तरे ट्रोल हो रहे हैं लोग गोरव की डिगरी तक पर सवाल खड़े कर रहे हैं लेकिन आप सोच रहे होंगे कि ऐसा इस तस्वीर में क्या है जो बवाल हो गया दरसल दिकत इस तस्वीर में नहीं बलकि इस तस्वीर के साथ लिखा गया एक दावा है आपको पूरी खबर समझाते हैं दरसल गोरव तनीजा ने अपनी पत्नी रितू राठी और अपने बच्चे के साथ हवन करते हुए एक तस्वीर ट्वीटर पर शेयर की उन्होंने लिखा ग्रेप्रवेश पूजा हिंदोत्व विग्यान आधारित जीवन जीने का तरीका है 3 दिसंबर 1984 को भुपाल गैस तरास्दी में दो परिवार बच गए थे क्योंकि वो अपने घर में रोजाना हवन करते थे हवन प्रदूशन रोकने का प्राकर्ति कुपाय है गोरव तनीजा ने दावा किया कि हवन करने से ना सिर्फ प्रदूशन कम होता है बलकि भुपाल गैस जैसी तरास्दी से भी बचा जा सकता है गोरव के इस ट्वीट पर लोगों ने उन्हें बुरी तरह लपेट दिया लेकिन वो देखने से पहले आप ये जान लीजिये कि गोरव पेशेवर पाइलेट हैं और IIT खड़गपूर से इंजिनिरिंग के पढ़ाई कर चुके हैं लेकिन गोरव ने IIT में क्या सीखा उस पर अब सवाल उठने लगे है ट्वीटर पर सुमन चकरवर्ती नाम के यूजर ने लिखा घर के लिए मुबारक बाद लेकिन ये कौन सी बवासीर साइंस है वहीं अमीको रहीम नाम के यूजर ने ट्वीटर पर लिखा मैं हैरान हूँ कि ये कितना पढ़ा लिखा यूट्यूबर इस तरह की आतार्किक बाते कर रहा है जरूर इसने अपनी डिग्री इंस्टिटूट ओफ गोबर साइंस और टेकनोलोजी से ली होगी दशूदर और दन्यूसबीक के संपादर सुमें चोहान ने लिखा देखे इन लोगों पर आईटी में कितना पैसा खर्च किया जाता है लेकिन ये लोग वहाँ क्या सीख रहे है वैदिक मेरिट क्या आगे विज्ञान मला क्या है पेट्रोल बहुक भेंगा हो गया है अपने वैदिक ज्यान से पुस्पक विमान क्यों नहीं उडाते गोरव तनेजा के इस ग्यान पर अब उनकी पड़ाई लिखाई पर हुए खर्चे को वसूलने की भी मांग हो रही है वरिस पत्रकार और लेखक दिली पंडल ने ट्विटर पर लिखा आईटी में इनोंने सारी सबसड़ी वाली सस्ती पड़ाई की इनकी पड़ाई का खर्चा तमाम भारतियेट एक्सपेर्स जिसमें एक साबुन खरीदने वाला भी शामिल है ने चुकाया इससे वो पैसा भारत सरकार को वापस लेना चाहिए पूरी पड़ाई मिट्टी में मिला दी गोरव जिस हवन के जरिये परदूशन भगाने का दावा कर रहे थे कुछ यूजर्स ने उसी पॉइंट पर उन्हें बुरी तरह लपेट लिया एक्टिविस्स राजुन महर ने लिखा बढ़ते परदूशन को कम करने के लिए पूरी दुनिया में हवन होने चाहिए उनकी आज समवेदन शीलता को लेकर भी बुरितरे घेरा लोग सवाल उठा रहे हैं कि जिस बोपाल गैस तराजदी में हजारों लोगों की मौत हो गई उन्हें लेकर ऐसी फूर्ड टिपनिक क्यों की जा रही है विद्या नाम की यूजर ने लिखा ये सरासर जूट होने के अलावा भुपाल गैस तराजदी के पीडितों का अपमान है भुपाल गैस तराजदी में यूनियन कारबाइट कंपनी का साइनाइट सोते हुए लोगों पर लिख हो गया था ये कहना कि लोग सिर्फ इसलिया मर गए कि वो हिंदू रितियों का पालन नहीं कर रहे थे नफरती बयान है अब आप समझ गए होंगे कि गौरव तनेजाओ फ्लाइंग बिस्ट के इस तस्वीर पर बवाल क्यों हो रहा है इस बारे में आप क्या सोचते हैं कमेंट में अपनी राइज जरूर लिखे और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले ब्यूर रिपोर्ट दे न्यूस वीक